Namaskar doston, स्वागत है आपका अपने YouTube channel technical lucky star में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है कि आप किस प्रकार से Google photos के सारे के सारे फ़ोटो को आप डाउनलोड कर सकते हैं अपनी gallery में। जी हाँ दोस्तों, हालांकि मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी free up space जिन्हों में जिसमें मैंने आपको बताया हुआ था कि आप यदि free up space करते हैं तो आपकी gallery की फ़ोटो डिलीट हो जाएंगी और आपके Google photos पे सेव हो जाएंगी। या मान लीजिए आप अपने Google photos पे आपने सारे के सारे अपने फ़ोटो का बैकअप दे रखे हुए हैं और आप यदि चाहते हैं कि आप उन्हें डाउनलोड करके फिर से अपनी gallery में रखें या किसी को शेयर करने के लिए, तो आप उन्हें किस प्रकार से उन्हें आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि क्या क्या आपको स्टेप फॉलो करने हैं। तो सिंपली मैं आपको यहाँ पे अपना फ़ोटोज़ ओपन करता हूँ और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि जैसे मान लीजिए मेरे को ये सभी डाउनलोड करने, मेरे को ये सब फ़ोटो, तो यहाँ पे डाउनलोड का कहीं भी ऑप्शन आपको नज़र नहीं आता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे तीन चार ऑप्शन दिखते हैं, यहाँ पे शेयर मिलता है, प्लस यहाँ पे डिलीट और यहाँ पे थ्री डॉट मिलते हैं। तो थ्री डॉट में भी आपको कुछ नहीं मिलता है यहाँ पे कहीं डाउनलोड करने के लिए। तो आपको क्या करना है, एक तरीका और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ था कि मान लीजिए आपने कोई फ़ोटो यहाँ पे डाउनलोड करनी है तो सिंपली आपको ऊपर अपनी इस पिक्चर को ऊपर स्लाइड करनी है और यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है। तो मान लीजिए आपको किसी कैंडिडेट को तीस तीस चालीस पचास या कुछ ज़्यादा फ़ोटो भेजने हैं तो भाई वन बाई वन डाउनलोड करेंगे तो आपका तो बहुत समय लग जाएगा, ठीक। तो इसलिए मैंने इसमें एक बहुत ही शानदार तरीका ढूंढा है आपके लिए कि आप किस प्रकार से अपने जितने भी फ़ोटो आपके Google photos में आप उन्हें डाउनलोड किस प्रकार से कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस है ये आपका Google photos के एप्लीकेशन द्वारा बिल्कुल नहीं होने वाला है, ठीक। इसके लिए आपको अपना Google photos एप्लीकेशन बंद करना है और आपको अपने फ़ोन में ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र। ये देखिए हमने अपने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है गूगल। ये देखिए हमने यहाँ पे गूगल सर्च कर लिया और यहाँ पे आपको उसी जीमेल से साइन इन होना है जिस जीमेल से आपका Google photos में साइन इन है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन चार डॉट्स हो रहे होंगे, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जब आप इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा Google photos, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपकी Google photos आपका क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ दो फोटो यहाँ पे शो हो रहे हैं, तो आपको मैंने यहाँ पे फोटो अपने हाइड करके रखे हुए, तो सिंपली यहाँ पे मैं थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे रिसीव में आ जाता हूँ। हालांकि आपके फ़ोटो वहीं पे नीचे शो हो जाएंगे यदि आपने यहाँ पे रिसीव में नहीं छुपाए होंगे तो, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरे पूरे के पूरे यहाँ पे फ़ोटो शो होने लगे हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आप किस प्रकार से अपने सभी के सभी फ़ोटो को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरे सारे के सारे फ़ोटो यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैं करता हूँ ये, जैसे यहाँ पे फ़ोटो मुझे ये सॉरी ये मेरे को ये फ़ोटो ये सब डाउनलोड करने, तो इनको सेलेक्ट कर लेना है पहले, ठीक।
तो सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे आप यहाँ पे कोने पे आप टैप करेंगे। जब यहाँ पे कोने पे टैप करेंगे तो ये सेलेक्ट होना चालू हो जाएगा। यहाँ पे आपको शायद शो ना हो रहा हो, लेकिन यहाँ पे जब आप टैप करेंगे कोने में यहाँ पे, तो यहाँ पे सेलेक्ट के लिए यहाँ पे आपको चेक बॉक्स मिलेगा। जब यहाँ पे देखिए कोने पे मैंने टैप किया, ये मेरा सेलेक्ट होना चालू हो चुका है, ठीक। इसी प्रकार से आप जितने फ़ोटोज़ को सेलेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं उतने फ़ोटोज़ को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ कुछ फ़ोटो यहाँ पर आपको दिखाने के लिए कि मैंने यहाँ पे उन्हें डाउनलोड करके दिखाना है, ठीक। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दो चार तेरह फ़ोटो यहाँ पे देख सकते हैं, टोटल मैंने तेरह फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हुआ है। यदि आप चाहते हैं कि वन क्लिक में पूरा सेलेक्ट हो जाए तो उसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा और नीचे आइएगा तो यहाँ पे आपको डेट वाइज मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से आपको डेट वाइज यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरे के पूरे आपके उस डेट के जितने भी फ़ोटो होंगे आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक। तो सिंपली यहाँ पे मैं थोड़ा ऊपर आ जाता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो थ्री डॉट शो हो रहा है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक। देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है। ये देखिए हमने डाउनलोड पे क्लिक कर लिया हुआ है और ये हमारा फ़ोटो जो है ये हमारा फ़ोटो डाउनलोड हो चुका है। तो सिंपली हमें आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे डाउनलोड हुआ है। तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ मैं, ठीक। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे downloading process preparing to downloading अठारह आइटम, ठीक। तो यहाँ पे मैं थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे डाउनलोड में आ जाता हूँ, ठीक। यहाँ पे आने के आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक। कुछ इस प्रकार से आपको ऑप्शन मिलेगा Google photos डॉट जिप। ये जिप नाम की फाइल से आपको यहाँ पे डाउनलोड होता है। आपको ध्यानपूर्वक देखना है यहाँ से मैं क्या क्या प्रोसेस आपको करता हूँ। ये डायरेक्टली यहाँ पे आपको जी अठारह पिक्चर मैंने डाउनलोड किए तो अठारह पिक्चर डाउनलोड नहीं होगी, बल्कि वहाँ पे आपको जिप बन के उसकी जो फाइल है अठारह फ़ोटो की फाइल है वो यहाँ पे जिप बन के आ जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद सिंपली मैं यहाँ पे बैक करता हूँ। बैक करने के बाद आपको अपने फ़ोन में अपनी फ़ोन की फ़ाइल खोल लेनी है, gallery खोल लेनी है, ठीक। आप अपनी फ़ाइल खोल लीजिएगा, gallery मत खोलिएगा, ठीक। फ़ाइल खोलने के बाद फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद सिंपली आपको अपने फ़ाइल में जाना है और वहाँ पे अपने डाउनलोड में जाना है। हालांकि अलग-अलग फ़ोन्स के अलग-अलग फाइल मैनेजर होते हैं, इसलिए मैं गूगल फाइल यूज़, यूज़ करता हूँ। तो आपके फ़ोन में यदि आपका एम आई होगा तो एम आई फाइल होगा, रियलमी, रियलमी का फ़ोन होगा तो रियलमी का जो फाइल मैनेजर होता है वो होगा। तो आपने अपने फाइल मैनेजर में जाना है और यहाँ पे वहाँ पे जाएंगे आप तो वहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा कुछ इस प्रकार से डाउनलोड का, आपको वहाँ पे एक मिलेगा फोल्डर टाइप का डाउनलोड मिल जाता है। यहाँ पे इमेज वीडियोस इस प्रकार से आप, आपको भी आपके फाइल में शो होंगे। तो आपको सबसे पहले डाउनलोड पे क्लिक करना है, ठीक। अब जब आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको पहले ही नंबर पे यहाँ पे ये शो होगा, जो हमने अभी आपको क्रोम ब्राउज़र में आपने दिखाया, आपको मैंने दिखाया कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जिप करके यहाँ पे आपको शो होगा Google photos डॉट जिप। तो आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको रीजंस होंगे। तो यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कैंसिल का ऑप्शन यहाँ पे एक्सट्रैक्ट, तो आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं कि ये मेरे फ़ोटो यहाँ पे डाउनलोड हो चुके हैं, मतलब ये हमारी अब फाइल में फ़ोटो बन के आ चुके हैं, जेपीजी में कन्वर्ट हो चुके हैं। हालांकि वो जिप फाइल में थी, अब यहाँ पे ये जेपीजी में कन्वर्ट होकर एक्सट्रैक्ट हो चुके हैं। ठीक, यहाँ पे मैं डन कर लेता हूँ। डन करने के बाद यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये मेरे फ़ोटो सारे के सारे यहाँ पे फ़ोटो मेरे यहाँ पे डाउनलोड हो चुके हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरे अठारह फ़ोटो थे, यहाँ पे मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे जिप और इसको हटा देता हूँ, तो ये चौदह पंद्रह यानी कि मेरे फ़ोटो यहाँ पे आ चुके हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितनी आसानी तरीके से हमने अपने Google photos के सारे फ़ोटो को डाउनलोड करना सीख लिया। जैसे जैसे मैंने आपको तरीका बताया आपको वही स्टेप फॉलो करने, ठीक, और आपको अपनी फ़ोटो डाउनलोड कर लेनी है। तो धन्यवाद दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल technical lucky star को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।